नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे वैदिक सभ्यता, जिसके अंतर्गत हम लोग पढ़ेंगे वेद, और वेद के अंतर्गत चार वेद आते हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। नेक्स्ट टॉपिक रहेगा आपका ऋग्वैदिक काल, भौगोलिक विस्तार, ऋग्वैदिक कालीन नदियाँ, सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और धार्मिक जीवन, और सबसे अंतिम पॉइंट है संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। तो चलिए दोस्तों, हम लोग अपने टॉपिक की शुरुआत करते हैं, वैदिक सभ्यता, vedic civilization. देखिएगा, सैंधव सभ्यता के पश्चात यानी सिंधु घाटी सभ्यता के पश्चात भारत में जिस सभ्यता का प्रादुर्भाव हुआ था उसे वैदिक अथवा आर्य सभ्यता के नाम से जाना जाता है। आर्य सभ्यता के ज्ञान दोस्तों हमें वेदों से होता है। वेद के विषय में हम लोग डिटेल्स में भी पढ़ेंगे। तो आर्य सभ्यता का ज्ञान हमें कहाँ से होता है? तो वेदों से होता है, जिसमें ऋग्वेद जो है सर्वप्राचीन होने के कारण सर्वाधिक महत्वपूर्ण भी है। और ऐसा माना गया है कि आर्यों ने क्या किया था, सैंधव सभ्यता के नगरों को यानी आक्रमण करके नगरों को क्या कर दिया था, सैंधव सभ्यता के नगरों को ध्वस्त कर दिया था और एक नई सभ्यता की नींव रखी थी। लेकिन अभी भी इसके कोई ठोस साक्ष्य न होने के कारण इसे कल्पना ही माना जाता है। आगे बढ़ेंगे हम लोग। वैदिक सभ्यता भारत की प्राचीन सभ्यता है जिसमें वेदों की रचना हुई थी। वैदिक सभ्यता क्या है? भारत की प्राचीन सभ्यता है और इसी में वेदों की रचना हुई थी। वैदिक शब्द दोस्तों, वैदिक शब्द वेद से बना है, जिसका अर्थ होता है ज्ञान। ये वेरी मस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वैदिक संस्कृति के जो निर्माता थे वो आर्य लोग थे। वैदिक संस्कृति में आर्य शब्द का अर्थ क्या होता है? श्रेष्ठ होता है। या यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत पहले पूछा गया था। आगे देखिएगा, सर्वप्रथम मैक्स मूलर ने अठारह सौ तिरपन ईस्वी में आर्य शब्द का प्रयोग एक श्रेष्ठ जाति के आशय से किया था। आर्यों की भाषा क्या थी? तो इनकी भाषा दोस्तों संस्कृत थी। आगे देखिएगा, अध्ययन की सुविधा के लिए वैदिक संस्कृति को दो भागों में बांटा गया है, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ लेते हैं वेद, उसके बाद से हम लोग आएंगे अपने महत्वपूर्ण टॉपिक ऋग्वैदिक काल पे। देखिएगा वेद, वेद जो शब्द है संस्कृत के विद धातु से बना हुआ है। वेद जो शब्द है संस्कृत के विद धातु से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है दोस्तों जानना। नोट लगा लीजिएगा यहाँ पे, very very most important point है। भारतीय परंपरा के अनुसार वेदों के जो संकलन करता है कौन है? कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास को माना जाता है। साथ ही वेदों को अपौरुषेय अर्थात देवकृत माना गया है, यानी देवताओं के द्वारा रचित माना गया है। आप देख पा रहे होंगे महर्षि वेद व्यास को।
वेदों के द्वारा प्राचीन आर्यों के, वेदों के द्वारा क्या क्या जानकारी मिलती है? तो प्राचीन आर्यों के सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक एवं राजनीतिक जीवन के बारे में पर्याप्त जानकारी मिलती है। वैदिक युग की संस्कृति दशा के ज्ञान एकमात्र स्रोत क्या है? वेद हैं। वेदों की संख्या चार है, आपको ज्ञात होगा। सबसे पहला वेद है ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। सबसे पहले दोस्तों हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ऋग्वेद को, जो कि वेरी मस्ट इंपॉर्टेंट है और यहाँ से बार बार क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते रहते हैं। ऋग्वेद, इसका टाइम पीरियड है 1500 से 1000 ईसा पूर्व। जो ऋग्वेद है वो क्या है? प्राचीनतम वेद है। सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद है। या ऋचाओं में बद्ध है, ऋचाओं में बद्ध वेद है, यानी ऋचाओं में क्या हुआ है? बंधा हुआ है। नेक्स्ट देखिएगा, ऋग्वेद में तीन पाठ मिलते हैं। साकल जिसमें 1017 मंत्र हैं, अगला है बालखिल 11 मंत्र हैं तथा वास्कल इसमें क्या है? छप्पन मंत्र हैं। नेक्स्ट देखेंगे, ऋग्वेद में कुल दस मंडल मिलते हैं। ऋग्वेद में कुल दस मंडल मिलते हैं, आठ अष्टक हैं और एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं और दस हज़ार चार सौ क्या है? दस हज़ार चार सौ बासठ मंत्र हैं। इसको आपको याद रखना है। यहाँ से थोड़ा सा फैक्चुअल टाइप का क्वेश्चन ज़्यादातर बनता है। जो ऋग्वेद को पढ़ने वाला पुरोहित होता है उसे होता या होत्री कहते हैं। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ से कूट टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिएगा, इस वेद को पढ़ने वाले पुरोहित को होता या होत्री कहते हैं। ऋग्वेद का पहला एवं दसवां मंडल, ऋग्वेद का पहला एवं दसवां मंडल सबसे अंत में जोड़ा गया था, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। वे कौन से मंडल हैं जो सबसे अंत में जोड़े गए थे? तो पहला एवं दसवां मंडल। इसमें बालखिल सूक्त की संख्या जो है ग्यारह है। ऋग्वेद के अनेक संहिताओं में संप्रति साकल संहिता भी उपलब्ध है। आगे देखिएगा, ऋग्वेद की पांच शाखाएं हैं, यह आप, यह आपको याद रखना है। साकल है, वास्कल है, अश्वलायन है, सांख्यायन है तथा मांडुक्य है। यह ऋग्वेद की जो पांच शाखाएं हैं उसको आप याद कर पाएंगे तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए, PDF चाहिए होगा तो आप Telegram Channel ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ पे आपको निःशुल्क PDF मिल जाएगा, एकदम फ्रेश PDF मिलेगा। आगे देखिएगा, ऋग्वेद के दूसरे एवं सातवें मंडल की ऋचाएं हैं सर्वाधिक प्राचीन है। नोट लगाइएगा यहाँ पे, ऋग्वेद की दूसरे एवं सातवें मंडल की जो ऋचाएं हैं वो क्या है? सर्वाधिक प्राचीन है, जबकि पहला एवं दसवां मंडल क्या है? अंत में जोड़ा गया है। ऋग्वेद के आठवें मंडल में मिली हस्तलिखित प्रतियों से परिशिष्ट को खिल कहा गया है। आगे बढ़ेंगे, ऋग्वेद के सूक्तों के पुरुष रचयिताओं में गृत्समद, विश्वामित्र, वामदेव, अत्रि, भारद्वाज और वशिष्ठ का वशिष्ठ हैं तथा स्त्री रचनाओं में देखिएगा लोपामुद्रा हैं, घोषा हैं, शची हैं, पौलोमी हैं तथा कालावृत्ति क्या है? प्रमुख हैं।
नेक्स्ट है आपका अगला महत्वपूर्ण पॉइंट, ऋग्वेद की ऋचाएं सामान्यतः आग के देवता यानी अग्नि को संबंधित है, संबोधित करता है। ऋग्वेद की जो सामान्यतः ऋचाएं हैं वह आग के देवता अग्नि को क्या करता है, संबोधित है, जिसकी पहचान यज्ञाग्नि से किया जाता है। युद्ध के संबंध में कौन से देवता हैं? तो युद्ध के संबंध में दोस्तों इंद्र देवता को माना गया है। और एक पौधे जो सोम के रूप में जाना जाता था वो क्या है, जिससे एक प्रकार की पेय तैयार किया जाता था। आज के समय में हम लोग अपना वही देसी टॉनिक कह सकते हैं, तो तैयार किया जाता था किसके लिए? आगे देखिएगा, इन तीन प्रमुख देवताओं के अतिरिक्त और क्या-क्या मिलते हैं, तो देवताओं और कुछ देवियों का क्या है, वर्णन भी मिलता है। आगे देखेंगे, ऋग ऋग्वेद के तीसरे मंडल में उदयम उदयपुर सूर्य देवता अर्थात सविता को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र है। यह very very most important point है। अब आपसे पूछा जाएगा कि जो गायत्री मंत्र है वो कहाँ से लिया गया है, तो ऋग्वेद के तीसरे मंडल से लिया गया है। नेक्स्ट देखिएगा, नौवें मंडल में देवता जो हैं कौन से हैं, सोम है का उल्लेख तथा दसवें मंडल में क्या मिलता है, चातुर्वर्ण समाज की संकल्पना का आधार है। देखेंगे आगे, ऋग्वेद के ब्राह्मण क्या क्या हैं, तो ऋग्वेद के ब्राह्मण दोस्तों हो जाएंगे आपका, ब्राह्मण ग्रंथ क्या क्या है, ऐतरेय, कौशिकी तथा सांख्यायन, और एक और मिलता है आगे आता है तो उसको देखते हैं हम लोग, थोड़ा सा याद नहीं आ रहा है। आगे देखिएगा यजुर्वेद, हम लोग ऋग्वेद को कंप्लीट कर लिए, अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं यजुर्वेद को। यजुर्वेद में देखिएगा क्या क्या मिलता है, तो दोस्तों यजुर्वेद में यज्ञों व संस्कारों के नियमों या विधानों का संकलन मिलता है। ऋग्वेद में यज्ञों या यज्ञों व संस्कारों के नियमों का क्या मिलता है, विधानों का संकलन मिलता है। यही कारण है कि इसे कर्मकांडीय वेद कहा जाता है। अब क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा कि कर्मकांडी वेद किसे कहा जाता है, तो यजुर्वेद को कर्मकांडी वेद के नाम से भी जाना जाता है। यजुर्वेद पद्य एवं गद्य दोनों में प्राप्त हैं। जो यजुर्वेद हैं वो पद्य एवं गद्य दोनों में है। यजुर्वेद के दो संप्रदाय या भाग हैं, पहला है शुक्ल यजुर्वेद और दूसरा है कृष्ण यजुर्वेद। देखिएगा जो शुक्ल यजुर्वेद है वो केवल गद्य में है, जिसे वाज वाजसनेयी संहिता के नाम से जाना जाता है, जबकि जो कृष्ण यजुर्वेद है वो किसमें है, गद्य एवं पद्य दोनों में है। यह क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। यहाँ पे क्या है, जो ऋग्वेद के ब्राह्मण है वो क्या है, ऐतरेय हो गया, कौशिकी हो गया और सांख्यायन हो गया और मध्यांदिन है। इसके आगे क्या हो गया, एक मध्यांदिन है, वो छूट रहा था। आगे बढ़ेंगे हम लोग, यजुर्वेद में ही हम लोग हैं अभी। यजुर्वेद में देखिएगा, यजुर्वेद के मंत्र ऋग्वेद व सामवेद के मंत्रों के क्या हैं, पद्यात्मक बंधनों से नहीं बंधे हैं, इसी कारण से यजु गद्य परक कहलाते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है आपका, वेद में ऋग्वेद के वेद में ऋग्वेद के छह मंत्र यथावत लिए गए हैं। यजुर्वेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाला जो पुरोहित है वो क्या होता है? अथर्वी कहलाता है। और देखिएगा जो ऋग्वेद के मंत्रों को उच्चारण करता है उसे होता या होत्री कहा जाता है, यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, कृष्ण यजुर्वेद की जो मुख्य शाखाएं हैं वो तैत्तिरीय है, काठक है और कपिष्ठल है। इसी प्रकार देखिएगा शुक्ल यजुर्वेद की मुख्य शाखाएं क्या क्या हैं? मध्यांदिन तथा काण्व है। इसकी संहिताओं को वाजसनेय भी कहा जाता है क्योंकि वाजसनेय के पुत्र याज्ञवल्क्य ने इसके क्या किया था? दृष्टा है। नेक्स्ट देखेंगे, महर्षि पतंजलि द्वारा महर्षि पतंजलि द्वारा उल्लेखित यजुर्वेद की 101 शाखाओं में इस समय केवल उपरोक्त पांच <clears throat> उपलब्ध हैं। कौन कौन से हैं? तो तैत्तिरीय है, काठक है, कपिष्ठल है, मैत्रायणी है और वाजसनेय है। हम लोग पढ़ लिए ऋग्वेद, यजुर्वेद और हम लोग पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों अब सामवेद को। यहाँ से फैक्चुअल टाइप के क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, हम आपको यही बताना चाह रहे हैं। देखिएगा सामवेद, साम का अर्थ क्या होता है? तो साम का अर्थ दोस्तों ज्ञान होता है। <clears throat> साम का अर्थ क्या होता है? तो साम का अर्थ गान होता है, माफ करिएगा, साम का अर्थ गान होता है। और सामवेद में मुख्यतः यज्ञों के अवसर पर गाए जाने वाले मंत्रों का संग्रह है, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है? भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। यानी अब आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि किसे भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है, तो सामवेद को कहा जाता है। संगीत में जो सात स्वर हैं, जिसका क्या क्या नाम मिलता है? सा, रे, ग, म, प, ध, नि, की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो सामवेद से हुई है। ये क्वेश्चन आपसे कई बार पूछा जा चुका है। आगे देखेंगे, सामवेद के मंत्रों को गाने वाला पुरोहित को क्या बोलते हैं? उद्गाता कहा जाता है। वहां पे ऋग्वेद में होता या होतरू, होता या होत्री, और यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे क्या था? अधर्यु था, और यहाँ पे क्या हो जाएगा? यहाँ पे आपका हो जाएगा उद्गाता। तो तीनों ही आपको याद रखना है, बाकी अथर्ववेद का आएगा उसको भी याद रखना है। इसमें क्या मिलता है? तो इसमें मुख्यतः सूर्य स्तुति के मंत्र मिलते हैं, यानी सूर्य देवता के स्तुति यानी पूजा अर्चना के क्या मिलते हैं? मंत्र मिलते हैं सामवेद। आगे देखेंगे, सामवेद के जो ब्राह्मण ग्रंथ क्या क्या है? पंचविंश है, पंचविंश है और षड्विंश आदि हैं, याद रखना है भी आपको। नेक्स्ट है आपका सामवेद के प्रमुख उपनिषद क्या क्या है? तो छांदोग्य उपनिषद और जैमिनी है। नेक्स्ट है आपका सामवेद में ऋग्वेद से लिए गए मंत्र हैं, जिसे धुन की आवश्यकता के अनुसार क्रम दिया गया है। इस प्रकार इसमें कोई मौलिक सामग्री नहीं है। सामवेद की तीन महत्वपूर्ण शाखाएं भी हैं, जिसे किथुम या कहीं कहीं कौथुम मिलता है, जैमिनी और रामायणी कहा जाता है।
अगला वेद है आपका, अंतिम वेद है Atharvaveda. Very very most important है। इसकी रचना सभी ग्रंथों के बाद यानी अथर्व तथा अंगिरस ऋषि के द्वारा की गई थी। जो अथर्ववेद है सभी ग्रंथों, माफ करिएगा, सभी वेदों के बाद इसकी रचना की गई थी। अथर्व अथवा अंगिरस ऋषि, अथर्व तथा अंगिरस ऋषि द्वारा की गई थी, इसीलिए इसे अथर्वांगिरस वेद भी कहा जाता है। इसमें क्या मिलते हैं? तो इसमें 731 सूक्त मिलते हैं, 20 अध्याय है तथा 6000 मंत्र हैं। कुछ संहिताओं में 5987 मंत्र हैं। इसके मंत्रों को पढ़ने वाला जो पुरोहित होता है दोस्तों, उसे ब्रह्मा कहा जाता है। वहां पे देखिए, यानी ऋग्वेद में होता या होत्री, दूसरे में क्या था? दूसरे में था अधर्यु, माफ करिएगा, दूसरे में उद्गाता, दूसरे में अधर्यु और तीसरे में उद्गाता और चौथे में ब्रह्मा। देख लेंगे एक प्रकार। आगे देखिएगा, इसमें ब्रह्म ज्ञान, धर्म, समाज निष्ठा, औषधि प्रयोग, रोग निवारण, जादू टोना, तंत्र मंत्र, अनेक विषयों का वर्णन है। अब आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि किस वेद में जादू टोना, तंत्र मंत्र, रोग निवारण, औषधि का प्रयोग का वर्णन मिलता है, तो अथर्ववेद में मिलता है। देखेंगे अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण क्या है? गोपथ ब्राह्मण है, इसे आप याद कर लेंगे। नेक्स्ट देखिएगा, इस वेद की दो शाखाएं हैं, पीपलाद, कहीं कहीं पैपलाद मिलता है, और सौनक। नेक्स्ट देखिएगा, अथर्ववेद के उपनिषद क्या क्या है? तो मुंडको उपनिषद, प्रश्नो प्रश्नोपनिषद तथा मांडव्य उपनिषद। नोट लगा लीजिएगा इस पॉइंट को, वेरी वेरी मस्ट इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम में। मुंडको उपनिषद से ही क्या मिलता है? भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते लिया गया है। मुंडको मुंडको उपनिषद से ही भारत के राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते लिया गया है। इसमें सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। ये भी क्वेश्चन आपसे बार बार पूछा गया है, याद रखेंगे। आगे हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ऋग्वैदिक काल, जिसका टाइम पीरियड है दोस्तों 1500 से 1000 ईसा पूर्व। इसका टाइम पीरियड है 1500 से 1000 ईसा पूर्व। देखिएगा, इस काल का तिथि निर्धारण करना जितना ही विवादास्पद रहा है, उतना ही इस काल के लोगों के बारे में सटीक जानकारी प्राप्त करना। ऋग्वेद संहिता की रचना इस काल में की गई थी, अतः इस काल की जानकारी का एकमात्र स्रोत क्या है? साहित्यिक स्रोत बस है। अगर ऋग्वैदिक काल के विषय में आपको जानना है तो एकमात्र स्रोत क्या है? तो साहित्यिक स्रोत है। आगे देखेंगे, सिंधु सभ्यता के विपरीत वैदिक सभ्यता क्या थी? मूलतः ग्रामीण थी। क्या थी? मूलतः ग्रामीण थी।
आर्यों का आरंभिक जीवन क्या था? तो पशुचारण पर आधारित था। इनका जो आरंभिक जीवन था आर्यों लो, आर्य लोगों का, वो पशुचारण पर क्या था? आधारित था। कृषि के लिए गौण कार्य गौण कार्य था। नेक्स्ट देखेंगे, चौदह सौ ईसा पूर्व के बोगजकोई कहाँ से मिला है? तो एशिया माइनर से मिला है। तो बोगजकोई के अभिलेख में ऋग्वैदिक काल के देवताओं जो हैं इंद्र, मित्र, वरुण तथा नासत्य का उल्लेख मिलता है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि इंद्र, मित्र, वरुण और नासत्य का उल्लेख सर्वप्रथम कहाँ से मिला है? तो बोगजकोई अभिलेख से मिला है। इसमें अनुमान लगाया जा सकता है कि वैदिक जो आर्य थे ईरान से होकर भारत आए थे। कहाँ से आए थे? ईरान से होकर के भारत आए थे। ऋग्वेद की अनेक बातें ईरानी भाषा में, ईरानी भाषा के प्राचीन ग्रंथ क्या है? प्राचीन ग्रंथ जिंद अवेस्ता से मिलती है। थोड़ा सा भौगोलिक विस्तार की तरफ हम लोग देखते हैं, इनका भौगोलिक विस्तार कहाँ से कहाँ तक था। तो देखिएगा, आरंभ आर्यों के आरंभिक इतिहास की जानकारी का मुख्य स्रोत क्या है? ऋग्वेद है। ऋग्वेद में आर्य निवास स्थल के लिए सप्त संधव से सप्त सप्त सैंधव क्षेत्र का उल्लेख मिलता है, जिसका अर्थ हमें सात नदियों का क्षेत्र है। इसका अर्थ क्या है? सप्त सैंधव का मतलब होता है सात नदियों का क्षेत्र। ये नदियां कौन कौन सी हैं याद रखना है आपको, सिंधु, सरस्वती, शतुद्री, इसका सतलज नाम भी मिलता है, विपाशा जिसका ब्यास नाम मिलता है, परुष्णी और रावी। देखिएगा वितस्ता और अस्कनी है, ये सात नदियां हैं, सप्त सैंधव क्षेत्र के अंतर्गत आएंगे। अगला देखेंगे, ऋग्वेद से प्राप्त जानकारी के अनुसार आर्यों का विस्तार कहाँ कहाँ पे था? अफगानिस्तान, पंजाब तथा पश्चिमी उत्तर प्रदेश तक था। सतलज से सतलज से यमुना तक का क्षेत्र जो क्या कहलाता था? तो ब्रह्मवर्त कहलाता था। मनुस्मृति में सरस्वती और द्विषदती नदियों के बीच के प्रदेश को ब्रह्मावर्त कहा गया है, पुकारा गया है। इसे ऋग्वैदिक सभ्यता का केंद्र माना जाता था। नेक्स्ट देखते हैं सामाजिक स्थिति, जो कि वेरी मस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए। सामाजिक स्थिति देखेंगे, ऋग्वैदिक कालीन जो समाज था वो क्या था? पितृसत्तात्मक था। नोट लगा लीजिएगा, क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि ऋग्वैदिक कालीन जो समाज था वो कैसा था? तो पितृसत्तात्मक था। सामाजिक संगठन का आधार गोत्र या जन्ममूलक था। जो सामाजिक संगठन का आधार था गोत्र या जन्ममूलक था, जन्ममूलक था। समाज की जो सबसे छोटी इकाई होती थी वो क्या थी? परिवार या कुल थी। समाज की सबसे छोटी आधारभूत इकाई जो होती थी वो परिवार या कुल होती थी, जिसका मुखिया कौन होता था? उसका मुखिया दोस्तों पिता होता था, जिसे कुलप कहा जाता था। पितृसत्तात्मक समाज होते हुए भी महिलाओं को यथोचित सम्मान प्राप्त था। यहाँ पे पितृसत्तात्मक समाज होता था, लेकिन फिर भी यहाँ पे महिलाओं को यथोचित सम्मान दिया जाता था। ऋग्वैदिक काल में संयुक्त परिवार की प्रथा क्या थी? प्रचलित थी। ऋग्वैदिक काल में संयुक्त परिवार की प्रथा क्या थी? प्रचलित थी। दादा, नानी, नाती, पोते आदि के लिए एक शब्द नृत्य नृत्य का प्रयोग होता था।
ऋग्वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था के चिन्ह भी दिखाई देते हैं। ऋग्वैदिक, माफ करिएगा, ऋग्वेद के दसवें मंडल में वर्णित पुरुष सूक्त के चार वर्णों की उत्पत्ति हुई है। अब आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि जो चार वर्णों की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, तो ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त से चार वर्णों की उत्पत्ति माना जाता है। इसके अनुसार जो विराट पुरुष के, विराट जो पुरुष था उसके मुख से क्या मिला है, मुख से निकला है ब्राह्मण, भुजाओं से क्षत्रिय, जांघों से वैश्य और पैरों से क्या मिला है, शूद्र के उत्पन्न होने का जानकारी मिलती है। नेक्स्ट देखेंगे, इस काल में स्त्रियां अपने पति के साथ यज्ञ कार्य में भाग लेती थी। ऋग्वैदिक काल में स्त्रियां क्या करती थी, अपने पति के साथ यज्ञ कार्य में क्या करती थी, भाग लेती थी। बाल विवाह, सती प्रथा, बाल विवाह, सती प्रथा एवं पर्दा प्रथा का क्या था, प्रचलन नहीं था। पुत्रियों का उपनयन संस्कार किया जाता था। विधवा विवाह की भी प्रचलन में थी। विधवा विवाह की भी प्रथा जो प्रचलन में थी, आप तो जानते होंगे विधवा विवाह के विषय में। नेक्स्ट पॉइंट है आपका समानता एक पत्नीत्व। समानता एक पत्नीत्व विवाह की विवाह ही प्रचलित था। विवाह में दहेज जैसी कुप्रथा का प्रचलन नहीं था। विवाह में क्या था, दहेज जैसी कुप्रथा का प्रचलन नहीं था, किंतु बहतु शब्द कन्या को दिए जाने वाले उपहार का द्योतक था, यानी गिफ्ट। <clears throat> उपहार मतलब गिफ्ट। नेक्स्ट देखेंगे, शिक्षा के द्वार स्त्रियों के लिए भी खुले हुए थे। जो शिक्षा का द्वार था वह सभी के लिए क्या होता, महिला और पुरुषों दोनों के लिए खुला हुआ था। ऋग्वेद में लोपामुद्रा, घोषा, सिकता, अपाला एवं विश्ववारा जैसी विश्व स्त्रियों का क्या है, वर्णन मिलता है। नोट लगा लीजिएगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है। जब हम लोग क्वेश्चन करेंगे वैदिक काल से संबंधित, हम लोग क्वेश्चन करेंगे जितने एग्जाम में आज तक पूछे गए हैं तो क्वेश्चन करेंगे, वहाँ पे क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेगा। <clears throat> आगे बढ़ेंगे, आजीवन अविवाहित रहने वाली स्त्री को अमाजू कहलाती थी। जो आजीवन विवाह नहीं करती थी स्त्री, स्त्री उसे अमाजू कहा जाता था। पति के संतान न होने पर पुत्र के प्राप्ति के लिए नियोग की प्रथा स्वीकार की गई है। <clears throat> आगे देखिएगा, आर्थिक स्थिति। आर्थिक स्थिति ऋग्वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल में आर्यों की संस्कृति ग्रामीण एवं कबीलाई थी। पशुपालन प्राथमिक पेशा था और कृषि द्वितीय थी। अब आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि ऋग्वैदिक कालों के, ऋग्वैदिक लोगों के यानी जो आर्य लोग थे उन लोगों का प्राथमिक पेशा क्या था, तो पशुपालन था और दूसरा क्या था, कृषि थी। इस काल में गाय को क्या माना जाता था, तो इस काल में दोस्तों गाय को पवित्र पशु माना जाता था। इसके लिए काफ़ी लड़ाई झगड़ा भी हो जाती थी। आगे देखेंगे, और यह विनिमय के साधन के रूप में थी। आर्यों की अधिकांश लड़ाइयाँ देखिए यहाँ पे आ गया, गायों को लेकर के होती रहती थी। गाय को अष्टकर्णी भी कहा गया है। अब आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि अष्टकर्णी किसे कहा गया है ऋग्वैदिक काल में, तो गाय को।
आगे देखिएगा, जो उसके ऊपर स्वामित्व का सूचक है। गविष्टि गाय की महत्ता बताने वाला शब्द है। जो गविष्टि है गाय की महत्ता बताने वाला शब्द है। गाय को अघन्या, यह क्वेश्चन आपसे बार बार पूछा जाता है कि ऋग्वैदिक काल में किसे अघन्या कहा गया है, तो गाय को। तो गाय को अघन्या यानी न मारे जाने वाला योग्य पशु माना जाता था। गाय की हत्या करने वाले या उसे घायल करने वालों के लिए क्या होता था, वेदों में उसे मृत्युदंड अथवा देश निकाला के लिए क्या है, दंड है। एक पणी नामक व्यापारी होते थे, वो क्या करते थे, पशुओं को चोरी के लिए क्या कहते, कुख्यात थे। देखिएगा आर्य लोगों की धार्मिक स्थिति कैसी थी, यह आपके लिए जानना काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। तो देखेंगे ऋग्वैदिक काल में धार्मिक कर्म कर्मकांडों का उद्देश्य भौतिक सुखों यानी पुत्र एवं पशु की प्राप्ति करना था। आर्य क्या थे, बहुदेववादी होते हुए भी एकेश्वरवाद में क्या करते थे, विश्वास करते थे। ऋग्वेद के अनेक देवताओं का अस्तित्व माना जाता है। सभी देवताओं प्राकृतिक शक्तियों के क्या थे, प्रतीक थे। प्रकृति के प्रतिनिधि के रूप में आर्यों का देवता, आर्यों के जो देवता हैं उनको तीन श्रेणियां थी। क्या क्या थी, देखिएगा। आकाश का देवता, आकाश का देवता कौन है, सूर्य है, द्यौस है, वरुण है, मित्र है, पूषण है और विष्णु है। ये लोग क्या है, ये आकाश के देवता यानी आकाश में रहने वाले लोग देवता हैं। देखिएगा और कौन से, देखिए सविता, आदित्य, उषा और अश्विनी, मतलब ये लोग आकाश के देवता के अंतर्गत आएंगे। अंतरिक्ष के देवता में क्या क्या है, इंद्र है, रुद्र है, मारुत, वायु, पर्जन्य और यम, प्रजापति आदि हैं। पृथ्वी के देवता के अंतर्गत कौन कौन आएंगे, अग्नि, सोम, पृथ्वी, बृहस्पति, मातृस्वन और आदि। ये लोग क्या हैं, पृथ्वी के देवता हैं। ये क्वेश्चन आपसे एक एक लाइन में पूछा जा चुका है कि निम्नलिखित में से पृथ्वी के देवता कौन नहीं है, इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। आगे देखिएगा, ऋग्वेद में इंद्र को क्या कहा गया है, पुरंदर कहा गया है। ऋग्वेद में इंद्र को पुरंदर कहा गया है। ऋग्वेद के 250 सूक्त किसको समर्पित हैं, तो सिर्फ और सिर्फ इंद्र को समर्पित हैं। इंद्र को आर्यों का युद्ध नेता माना जाता है। युद्ध, अब क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि ऋग्वैदिक काल में युद्ध के देवता कौन थे, तो युद्ध के देवता दोस्तों इंद्र थे। तथा और कौन कौन से थे, इनका और कौन सा गुण था, तो इनका वर्षा का देवता, आंधी तथा तूफान का देवता भी माना जाता था। आगे देखिएगा, इंद्र आर्यों के लिए क्या थे, सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता थे। अब आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि आर्यों के सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता कौन है, तो इंद्र हैं। और इनके लिए सिर्फ 200 मात्र 250 सूक्त क्या है, समर्पित है, यानी 250 तो बहुत ज़्यादा है, मात्र नहीं रहेगा। आगे देखिएगा, दूसरे महत्वपूर्ण देवता कौन है, अग्नि है, जिन्हें 200 सूक्त क्या है, समर्पित हैं। अग्नि का कार्य क्या था, मनुष्य एवं देवताओं के बीच मध्यस्थता स्थापित करना था, अग्नि का महत्वपूर्ण कार्य था। तीसरे देवता कौन है, तो तीसरे देवता दोस्तों वरुण थे, जिन्हें मात्र 30 सूक्त क्या है, समर्पित हैं और जलनिधि का प्रतिनिधित्व करते थे। वरुण को ऋतस्य गोप कहा जाता था। वरुण और मित्र देव एक साथ मित्रावरुण कहलाते थे। <clears throat> आगे हम लोग देखेंगे, ऋग्वेद में कुल तैंतीस देवी देवताओं का क्या है, वर्णन मिलता है। गायत्री मंत्र जो सविता देवता को क्या है, समर्पित है, इसका उल्लेख हमें ऋग्वेद के तीसरे मंडल में मिलता है, जिसके रचनाकार कौन है, विश्वामित्र हैं। अब ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है, तो ऋग्वेद से, ऋग्वेद के तीसरे मंडल से लिया गया है और इसके रचनाकार कौन है, तो विश्वामित्र हैं। आगे देखेंगे, सोम को पेय पदार्थ का देवता माना जाता था, जो सोम को पेय पदार्थ का देवता माना जाता था, जिसका उल्लेख ऋग्वेद के नौवें मंडल में है। आगे देखिए, द्यौस को ऋग्वैदिक कालीन देवताओं में सर्व सबसे प्राचीन देवता माना गया है, सबसे प्राचीन माना गया है। या आप नोट लगा सकते हैं, एक एक लाइन में क्वेश्चन छुपा हुआ है। देखिएगा, सरस्वती नदी जो थी, सरस्वती पहले क्या थी, नदी की देवी थी, जो बाद में क्या बन गई, विद्या की देवी हो गई। इसकी जानकारी कहाँ मिलती है हमें, vedic kaal में मिलती है। आगे देखेंगे, vedic kaal में मूर्ति पूजा का उल्लेख नहीं मिला है। पूषण, जो पूषण है, पूषण या पूषण ऋग्वैदिक काल में कौन थे, पशुओं के देवता थे, जो उत्तर vedic kaal में शूद्रों के देवता हो गए। उपासना का उद्देश्य भौतिक सुखों की प्राप्ति था। उपासना की विधि प्रार्थना एवं यज्ञ थी। आगे देखेंगे ऋग्वैदिक काल से संबंधित स्मरणीय तथ्य जो आपको याद रखना है। देखेंगे ऋग्वेद की जो रचना हुई थी 1500 ईसा पूर्व के आसपास हो चुकी थी, जिसमें क्या मिलते हैं, 1028 सूक्त मिलते हैं और 10,600 क्या मिलते हैं, मंत्र मिलते हैं। 10 मंडलों वाले इस वेद में 2 से 7 मंडल प्राचीनतम माना जाते हैं। जो दूसरा से लेकर के सातवां मंडल है क्या मिलते हैं, सबसे प्राचीन माने जाते हैं। इसमें 3 पाठ मिलते हैं, साकल 1017 मंत्र, बालखिल्य 11 मंत्र तथा वास्कल, इसमें कुल 56 मंत्र मिलते हैं। ऋग्वेद के मंत्रों में प्रयुक्त शब्दों की संख्या है 1,53,972 है, जिसमें आर्य शब्द 33 बार आता है। आर्य शब्द कितने बार आता है, तो 33 बार आता है। प्रमुख देवता देखिएगा अग्नि, इंद्र, मित्र, वरुण और नासत्य हैं। और नासत्य को अश्विनी, अश्विनी कुमार का, अश्विनी कुमार भी कहा गया है। आगे देखेंगे, आर्यों की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी कौन थी, सिंधु थी। एवं आध्यात्मिक दृष्टि से सरस्वती नदी दूसरे स्थान पर आता है। आध्यात्मिक दृष्टि से कौन नदी है, तो सरस्वती नदी है। सरस्वती नदी को नदीत्मा कहा गया है। नदीत्मा यानी सभी नदियों का क्या, माता। आगे बढ़ेंगे हम लोग। राजा की क्या थी, अस्थायी सेना नहीं थी। ऋग्वैदिक काल में राजा की अस्थायी सेना नहीं थी। युद्ध में संगठित सेना को नागरिक सेना कहा जाता था। जो युद्ध में सेना क्या होते थे, संगठित होते हैं, उसे नागरिक सेना कहा जाता था। ऋग्वैदिक काल में विवाह की उम्र संभवतः, यहाँ पे क्या प्रयुक्त हुआ है, प्रयोग हुआ है, संभवतः 16 से 17 वर्ष थी। ऋग्वेद के तीन मुख्य अधिकारी का उल्लेख मिलता है, पुरोहित, सेनानी एवं ग्रामीण। आगे देखेंगे, ऋग्वेद में 5 जनों के नाम अक्सर मिलते हैं, यदु, पुरुष, अनु, तुर्वस और ध्रुव, त्रिहु।
इन्हें पंचजन कहा गया है, इन्हें पंचजन कहा गया है। पांच अन्य लघु जातियां मिलती थी, अनिल, पक्त, भलानस, शिव और विश्रानीन। तो ये हम लोगों का टॉपिक कंप्लीट हो गया आपका ऋग्वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे उत्तर vedic kaal, उत्तर vedic kaal. तो आज का टॉपिक कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। और इसके पहले वाला जो टॉपिक है हड़प्पा सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता, उसे आप नहीं देखे होंगे, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह से मज़ेदार टॉपिक हम आपके बीच लाते रहेंगे। और मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।